पूरी डीटेल बताऊंगा दोस्तो पूरी डीटेल आप देख सकते हैं यह वह सोफा काम बैड है और अगर मैं इसकी चौड़ाई की बात करूं तो दोस्तो यहां से आपको पूरा कमप्लीट 6 फुट आपको यह चौड़ाई मिलेगा उसे साथ से दोस्तो साइड से आप देख सकते हैं साइड से आपको आठर टे मोटे हैन्दल मिलेंगे इदर से डिजाइनर हैं इदर से ऐसे और दुसरि साइड से आपको आइसे मिलेंगे तबर ग्राओं कि फटी सकते हैं यह बैद साइड में बहें गया अगरे इसका अब मैं सोफा काम बैड हो गया अगर आप इसका हैड Female बात करूं दोस्तो इसमें स्टोरेज ज्यादा नहीं मिलती अंदर से यह स्टोरेज रहेगी इसके साथ दोस्तों पिलो हो गए पिलो भी आपको मिलेंगे इसके साथ और अगर इसके पॉलिश देख सकते हैं दोस्तों डार्क ब्राउन इसे पॉलिश हुआ हुआ है डीको पॉलिश हुआ है ज़र इसको बंद कर देता हूं और नीच्छे से लिखाउं आपको आपको साइड से तो देख सकते हैं दोस्तों ये विल पर बना हुआ है ये विल पर ही होता है और इसमें गई प्रोबलम नहीं आती है लोग को लगता है इसका mechanism हो जाता हैår. भूछ तो पॉर्फिल की बात कुरूब ऑगी, और अगर इसकी पॉलिश के बात करूँगाएं दोस्तो, तो इसका जो पॉली ओंख पॉलिश है, ये ऐव रहा हो रहा है., अब साइस देख सकते हैं दोस्तो, पूरा आपको, आपको पुरा डबल मिलेगा डबल बैड जितना अंदर अंदर आपको 6 बाई 6 मिलेगा दोस्तो ये सोफा कम बैड लेने का benefit ये होता है दोस्तो कि अगर आपके पास जगा नहीं है तो आप उसको सोफा भी इस्तमाल कर सकते हैं और बैड भी बना सकते हैं और दोस्तो जब आप इसे बैड बना लेंगे तो आपको मैट्रस नहीं लेना पड़ेगा मैट्रस आपका यही काम में भी आ जाएगा तो सोफा भी आप बन गया बैड भी बन गया और मैट्रस भी आपको नहीं लेना पड़ा ये काम आता है सोफा कम बैड का इसलिए लोग ज्यादा प्रिफर करते हैं छोटी जगा में सोफा कम बैड लेना और जरा में इसे बंद कर देता हूँ है कि इससे बंद करना भी बहुत मुश्किल नीयुए है बस आपने अराम से पैर से से पुछ करिये उसके बाद एंजरी जोस्तों पूरा इसे पूराऊद 평 करेदें sea अजNoft एमthere rif सागवान की लगड़ी काई अगर ले ल्टेल कि ले अगर आP से सकते हैं जो हमारी हिलोटेंगे अगर आप लखनों के बाहर आं से ले फशानों को लेटने ची नहीं हम आपके एरिया में डिलिवरी करा देंगे बस आपको डिलिवरी चार्जीश पेकर ने पड़ेंगे हम आपके घर पे जो भी आप furniture लेंगे वो हम deliver कर देंगे और दोस्तों करें वीडियो अच्छी लगे तो please वीडियो पर लाइक करना चैनल को सब्क्राइब करना ऐसे ही जल्दी मिलूँगा आपसे next वीडियो में